नमस्कार दोस्तों आप सब को स्वागत है हमारी यूटूब चैनल फ्री कंपुटर टिक्स में तो दोस्तों आज का टीटरल है हाउ टो डू फिक्स डीपोजिट ओनलाइन जी अगर आप फिक्सडीपोजिट करना चाते हैं और भो भी ओनलाइन घर भेटे करना चाते हैं तो यहां पर आपको complete by step procedure बताए जाएगा दोस्तों तो पर वीडियो का इन तक देखते रहेगा तो चलिए सुरू करते हैं मैं हूँ पार्थ आपके साथ सो फ्रेंट्स यहां पर हम बात करेंगे fix deposit आप कैसे online खोल सकते हैं जी हैं दोस्तों पर एक्जामपल यहां पर हम state bank of India के बात करेंगे दोस्तों अगर आपका account SBI में हैं और आप internet banking यूज़ करते हैं तो आप easy तरीके से fix deposit जो है online कर सकते हैं दोस्तों तो उसके लिए सबसे पहले आप www.online.sbi.com पर विजिट करें उसके बाद यहां पर personal banking का under login लिखा है वहां पर क्लिक करें एक दूसरा page उपन हो जाएगा दोस्तों यहां पर continue to login करना है आपको नर्माली यहां पर आप आपका SBI internet banking का username password देके login करें तो security tips भी यहां पर आपको दाना चाहँगा दोस्तों आप किसी के साथ भी आपका login password है या फिर username है उसको share बिलकुल ना करें अभी आपको fix deposit में जाना है दोस्तों उसके बाद क्लिक करना है ETDR और ESTDR FD जहां पर लिखा है इसी option में आपको क्लिक करना है और उसके बाद select करना है ETDR और ESTDR fixed deposit इसको select करें और click and proceed proceed में क्लिक करें अभी आपको आपका जो fix deposit amount है वो यहां पर आपको एंटर करना है दोस्तों पर एक्जांपल यहां पर हम 10,000 एंटर करेंगे 10,000 आप fix deposit करना चाहते हैं और देन सिलेक्ट स्टी डियार cumulative interest paid at maturity देन अभी आपको select करना है 10 or of deposit यहां पर आप कितने साल कितने मैने कितने डे के लिए fix deposit करना चाहते हैं वो यहां पर आप चूज करें तो हमारे case में हम एक साल के लिए करेंगे तो यहां पर आप वो नियार select करें देन चूज दो maturity instruction यहां पर maturity instruction जो है वो चूज करें तो यहां पर हम चूज किया हैं दोस्तो repay principal and interest तो आपका जो deposit amount है और आपका जो interest है वो दोनों मिला कि आपको आपके account में repay कर दिया जाएगा देन आपको select करना है I accept the torment conditions और उसके बाद submit में click करें then verify the details and click on confirm as you can see यहां पर बहुत सरे details यहां पर देख सकते हैं amount 10,000 है maturity amount जो है 10,000 520 रुपीस है rate of interest 5.1% है तो rate of interest जो है वो vary करता है दोस्तो आपका आप जो amount deposit करते हैं या फिर आप कितने साल के लिए लेते हैं वो दो दोनों depend करता है आपका rate of interest कितना होगा और उसके बाद scroll down करें and click and confirm और दोस्तों यह आपका fix deposit जो है successfully create हो चुका है अभी आप इसको कैसे चेक करेंगे बहुत भी बता दूं तो यहां पर go back to account summary account summary पर क्लिक करें तो यहां पर आप deposit account option पाएंगा दोस्तों उसके नीचे आप पर आपको दिखाई देगा जैसे की देख पर हैं यहां पर fix deposit का number आ गया है और यहां पर details आपका amount या फिर last 10 transaction जो है वह भी यहां पर चेक कर सकते हैं तो दोस्तों यह था complete procedure अगर आपका account SBI में है और internet banking उज़ करते हैं तो आपको पता ही चल गया होगा कि आप कैसे fix deposit online कर सकते हैं तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा सेर कीजिएगा अगर आपको कुछ doubt है तो मुझे comments के जहरी ज़रूर पूशेगा दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो क्रिपा चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करे ताकि इस तरह का वीडियो जो है आपको सबसे पहले देखने के लिए मिले जय हैं दोस्तों